Hello friend, welcome to my channel Exam Store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हिंदी। हिंदी जितने भी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कलेक्शन लेके मैं आया हूं। इसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो आपके लगातार किसी न किसी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो ये प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन है। अभी हाल फिलहाल में आपका जेल वार्डन का एग्जाम होने वाला है तथा लेखपाल की भी वैकेंसी आएगी तो उसमें भी हिंदी पूछी जाती है। तो जो लोग भी इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाले हैं। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Examstore लगातार आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाता रहता है तथा प्रतियोगी परीक्षाओं के एग्जाम की भी प्रिपरेशन कराता रहता है। तो चलिए, आज हम लोग का टॉपिक है वाक्य के लिए एक शब्द। तो आज हम लोग वाक्यों के लिए एक शब्द, ये पहला टॉपिक है और ये सीरीज लगातार कंटिन्यू रहने वाली है। तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। वाक्यों के लिए एक उचित शब्द क्या होता है? जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, प्रत्युत्पत्तिमती किसको बोला जाता है? ए है उत्तर न देने की क्षमता, या बी जो फिर से उत्पन्न हुआ, या सी जिसकी बुद्धि में नई नई बातें उत्पन्न होती है, या डी जो तत्काल सोचकर उत्तर दे। तो फ्रेंड, आपको भी पता है कि जो तत्काल सोच के उत्तर देता है वही इसका सही जवाब होता है, यानी डी जितने भी लोग बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब, उत्तर डी बिल्कुल राइट आंसर है। सेकंड है पार्थिव। पार्थिव का अर्थ क्या होता है? जिसका संबंध मनुष्य से है, या बी ऑप्शन जिसका संबंध प्रथा से है, या सी जिसका संबंध ईश्वर से है, या डी जिसका संबंध पृथ्वी से है। तो पार्थिव किसको बोला जाता है? जिसका संबंध पृथ्वी से है। तो जो लोग भी सेकंड ऑप्शन बता, डी ऑप्शन बता रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है कि पार्थिव का अर्थ होता है जिसका संबंध पृथ्वी से है। अब हम लोग थर्ड क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका है उसे हम लोग क्या बोलेंगे? ऑप्शन है इंद्रजय, बी ऑप्शन है इंदु, सी ऑप्शन है इंद्रजीत, या डी ऑप्शन है जितेंद्री। तो जो लोग भी इंद्र पे विजय प्राप्त कर चुके हैं उनको इंद्रजीत बोला जाता है। फोर्थ क्वेश्चन है, उच्च कुल में पैदा व्यक्ति क्या बोला जाता है? ए धनी, बी ऑप्शन है श्रवण, सी ऑप्शन है श्रेष्ठ, या डी ऑप्शन है कुलीन। तो क्या बोले जो उच्च कुल में पैदा होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कुलीन बोलते हैं। तो जो लोग भी डी ऑप्शन बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, उनकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही है, जेल वार्डन में काफ़ी अच्छा स्कोर करने वाले हैं। फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्न वाक्यांश के लिए उचित एक शब्द चुनिए। कानून का चुनिए। कानून का रूप देने के लिए प्रस्तुत किया गया प्रस्ताव या मसौदा क्या होता है? ऑप्शन है ए प्रारूप, बी ऑप्शन है मसौदा, सी ऑप्शन है विधेयक, या डी ऑप्शन है प्रश्नोत्तर। ये देखिए मलेरिया इंस्पेक्टर परीक्षा 2015 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो जितने भी मैंने क्वेश्चन लिए लगातार आपके विगत परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन विधेयक। क्या उसको कहते हैं? जो भी कानून पारित होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? विधेयक बोलते हैं। जो मोक्ष चाहता है उसके लिए क्या शब्द है? ए ऑप्शन है मुमुक्षु, या बी ऑप्शन है मुमुस, या सी ऑप्शन है मुर्मुस, या डी ऑप्शन है ममूस। तो इसमें थोड़ा सा क्लोज ऑप्शन है तो आपको इस पर विशेष ध्यान देना होगा। तो सिक्स का सही जवाब हो जाएगा ए ऑप्शन। क्या बोलते हैं? मुमुक्षु, जिसका सारी मात्राएं जो होती हैं एक तरफ होती हैं। ये आपको थोड़ा सा पहचान के लिए मैं ट्रिक बता सकता हूँ।
सेवेंथ क्वेश्चन, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध न किया जा सके उसके लिए सही शब्द क्या है? ए ऑप्शन है अप्रमाणित, बी ऑप्शन है अनुप्रमेय, सी ऑप्शन है अप्रमेय या डी अप्रमाणित। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध न किया जाए उसको हम लोग अप्रमेय बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अप्रमेय। तो जो लोग भी सी ऑप्शन बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। एट्थ क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। गिरा हुआ के लिए क्या शब्द है? जी हाँ दोस्तों, आपसे पूछा जा रहा है गिरा हुआ के लिए क्या शब्द है। ए ऑप्शन है पतित, बी ऑप्शन है लुंठित, सी ऑप्शन है धराशायी या डी ऑप्शन है पालकी। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? आप लोग इसको जल्दी से कमेंट बॉक्स में हमको बताएं, गिरा हुआ के लिए क्या होता है। ओके फ्रेंड, तो जो लोग भी ए ऑप्शन बता रहे हैं पतित, तो बिल्कुल सही जवाब आठवीं का ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अब हम लोग चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करने के लिए हम लोग थोड़ा सा ऊपर जाते हैं। तो फ्रेंड नाइन्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। इसमें पूछा जा रहा है जिसकी आशा न की गई हो। ए ऑप्शन है प्रति आशा, बी ऑप्शन है अप्रत्याशित, सी ऑप्शन है आशातीत या डी ऑप्शन है अप्रति आशा। तो सही जवाब क्या है? जिसकी आशा न की गई उसको हम लोग अप्रत्याशित बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अप्रत्याशित। टेंथ क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी के तीन ओर पानी वाला स्थान क्या कहलाता है? द्वीप कहलाता है या प्रायद्वीप कहलाता है या महाद्वीप कहलाता है या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? तो जो लोग भी बी ऑप्शन बता रहे हैं प्रायद्वीप, तो बिल्कुल सही जवाब है, प्रायद्वीप बिल्कुल राइट आंसर है। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहा है ये कि जिसके पास कुछ भी ना हो उसको क्या कहेंगे? ए ऑप्शन है गरीब, बी ऑप्शन है अकिंचन या सी दरिद्र या डी विनीत। उसको क्या कहते हैं? जिसके पास कुछ भी ना हो उसको हम लोग अकिंचन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अकिंचन। तो जो लोग भी अकिंचन बता रहे हैं बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। ओके फ्रेंड, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन की तरफ। विशिष्ट अवसर पर विशिष्ट लोगों के समक्ष दिया गया विद्वतापूर्ण भाषण क्या होता है? ए ऑप्शन है संभाषण, बी ऑप्शन है अभिभाषण या सी ऑप्शन है अपभाषण या डी डी ऑप्शन है अनुभाषण। तो सही जवाब जो होता है विशिष्ट अवसर पर विशिष्ट लोगों के समक्ष जो भाषण दी जाती है उसको अभिभाषण बोला जाता है। थर्टीन क्वेश्चन आप लोग देखिए, आदि से अंत तक को क्या बोलते हैं? एक शब्द के लिए इसका क्या होगा? ए ऑप्शन आधोपांत, बी ऑप्शन है आदि या सी ऑप्शन है दिगंत या डी ऑप्शन है अंतिम। तो आदि से अंत को हम लोग क्या बोलते हैं? आधोपांत। क्या बोलते हैं? अधोपांत। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। तो जो लोग भी ए ऑप्शन बता रहे हो बिल्कुल सही जवाब है। अब हम लोग फोर्टीन क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जंगल में लगने वाली आग एक शब्द के लिए क्या है? आपके ऑप्शन है ए अनल, बी ऑप्शन है दावानल, सी ऑप्शन है जठरानल या डी ऑप्शन है बड़वानल। तो उसको क्या बोलते हैं? जंगल में लगने वाली आग को हम लोग दावानल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दावानल। फिफ्टीन क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जहाँ लोगों का मिलन हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? ए ऑप्शन है मेला, बी ऑप्शन है भीड़ या सी ऑप्शन है सम्मेलन या डी ऑप्शन है सम्मिलन। तो जहाँ लोगों का जो मिलन होता है उसको हम लोग सम्मेलन बोलते हैं। सी ऑप्शन जितने लोग भी बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। अब हम लोग सिक्सटीन क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं।
जो व्याकरण जानता है उसको क्या कहेंगे आप लोग? आपसे पूछा जा रहा है जो व्याकरण जानता है उसको क्या कहेंगे? ए ऑप्शन है शास्त्री, बी ऑप्शन है व्याकरणविद, या सी व्याकरण, या डी इनमें से कोई नहीं। तो सही जो जवाब हो जाएगा व्याकरण। जो जन व्याकरण की जानकारी रखता है उसको हम लोग क्या कहेंगे? व्याकरण। सत्रह क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहा। किसी प्रतियोगी प्रतियोगिता में विजय होने पर दिया जाता है उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। ए ऑप्शन है पुरस्कार, बी ऑप्शन है पारितोषिक, या सी उपहार, या डी ऑप्शन है प्रेमोपहार। तो उसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पारितोषिक, यानी जो प्रतियोगिता में जो विजय होता है उसको हम लोग क्या करते हैं? पारितोषिक बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन एटीन क्वेश्चन को आप लोग को आंसर देना है। सख्य भाव मिश्रित अनुराग को कहते हैं, उपयुक्त शब्द का चयन करें। ए ऑप्शन है प्रेम, बी ऑप्शन है स्नेह, सी ऑप्शन है सख्य भाव, या डी ऑप्शन है प्रणय। तो क्या कहते हैं सख्य भाव को हम लोग? डी प्रणय। क्या कहते हैं अनुराग को? प्रणय कहते हैं। नाइनटीन क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। कुसंगति के कारण चरित्र पर दोष लगना, उपयुक्त शब्द का चयन करें। इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? आपके ऑप्शन है अपयश, बी ऑप्शन है अपकीर्ति, सी ऑप्शन है कलंक, डी ऑप्शन है दुष्ट चरित्र। तो क्या आ जाएगा? कुसंगति के कारण चरित्र पर दोष लगने वाला कलंक। तो जो लोग भी कलंक बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है। ओके फ्रेंड, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। यहाँ बीस क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ऊपर रहा। शस्त्र क्या है? उपयुक्त शब्द का चयन करें। जी हाँ दोस्तों, आपसे पूछा जा रहा है शस्त्र क्या है, उपयुक्त शब्द का चयन करें। तो फ्रेंड शस्त्र क्या है, इसका उपयुक्त शब्द का चयन करना। ऑप्शन है वह हथियार जो फेंक कर चलाया जाता है, या बी ऑप्शन वह हथियार जो हाथ में थाम कर चलाया जाता है, या सी एक तरह का विद्या है, या डी इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी, वह हथियार जो हाथ में थाम कर चलाया जाता है वो शस्त्र होता है। इक्कीस क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा, जिसमें संसार के प्रति मोह माया न रहा उसको हम लोग क्या बोलेंगे? ए ऑप्शन है बीतरागी, बी ऑप्शन है शीतरागी, या सी ऑप्शन है अनुरागी, या डी ऑप्शन है रागी। तो जिसमें संसार के प्रति मोह माया न रहा उसको हम लोग बीतरागी बोलते हैं। ए ऑप्शन जो लोग भी बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन, जो कभी बूढ़ा ना हो उसको उपयुक्त शब्द का चयन करें। एक शब्द क्या होगा? ए ऑप्शन है अमर, बी ऑप्शन है अजर, सी ऑप्शन है सदाबहार, डी ऑप्शन है तरुण। तो आप लोग क्या बोलने वाले? जो कभी बूढ़ा ना हो उसको अजर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? अजर। तो अजर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी थर्ड की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। जो कानून के विरुद्ध हो उपयुक्त शब्द का चयन करें। ए ऑप्शन है वैधानिक, बी ऑप्शन है संवैधानिक, सी ऑप्शन है निरुद्ध, या डी ऑप्शन है अवैध। तो जो कानून के विरुद्ध हो उसको हम लोग क्या कहते हैं? अवैध कहते हैं, इलीगल। ठीक है। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन, जिसके बराबर कोई ना हो उसको क्या बोलेंगे? ए ऑप्शन है विलक्षण, बी ऑप्शन है अनुपम, सी ऑप्शन है असाधारण, डी ऑप्शन है लोकातीत। तो जिसके बराबर कोई ना हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? अनुपम बोलते हैं। क्या फ्रेंड बोलते हैं? अनुपम।
ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, आप लोग इसको बता सकते हैं कि जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं। इसको अभी मैंने बताया दावानल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जो जंगल में आग लगती है उसको दावानल बोलते हैं। मिथिलेश कुमारी किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन है राधा, बी ऑप्शन है सीता। तो फ्रेंड आपका पूछा जा रहा है मिथिलेश कुमारी किसे कहा जाता है, नीचे जो ऑप्शन दिया था वो मैंने आपको बताया है। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा सीता। क्या सीता सीता जी को ही मिथिलेश कुमारी बोला जाता है। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा पीछे चलने वाला शब्द समूह होता है? ए ऑप्शन है अनुगत, बी ऑप्शन है पिछलग्गू, या सी ऑप्शन है पिछल, या डी ऑप्शन है आगत। तो पीछे चलने वाला शब्द के लिए एक शब्द हो उसको अनुगत बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनुगत। किसी कथन पर सहमत होना, इसका एक शब्द क्या होगा? ऑप्शन है ए समर्थन, बी ऑप्शन है अनुमोदन, सी ऑप्शन है स्वीकृति, या डी ऑप्शन है सहमति। तो किसी कथन पर सहमत होना को हम लोग क्या बोलते हैं? स्वीकृति। तो जो लोग भी सी ऑप्शन बता रहे हैं बिल्कुल अच्छी तैयारी चल रही है, काफ़ी अच्छी वो लोग स्कोर करने वाले हैं। जेल वार्डन जो भी मतलब जिसमें भी हिंदी आती हो उसमें काफ़ी अच्छा उन लोगों का प्रिपरेशन रहने वाला है। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, पीढ़ी दर पीढ़ी चला आने वाला, इसके लिए समुचित शब्द क्या होगा? ऑप्शन है ये क्रमागत, बी ऑप्शन है अन्यागत, सी ऑप्शन है परागत, या डी ऑप्शन है तथागत। तो पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाले इसके लिए समुचित शब्द क्या हो जाएगा? अन्यागत। तो जो लोग भी अन्यागत बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम तीस इकतीस में लिखित वाक्य के लिए एक शब्द इसमें भी चुनना है। तो तीस आपसे पूछा जाता है पर्वत की तलहटी, इसको क्या बोलेंगे एक शब्द के लिए? द्रोण, बेसिन, घाटी या उप उपत्यका, क्या बोलेंगे इसको? तो डी ऑप्शन उपत्यका बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पर्वत की तलहटी को उपत्यका बोलेंगे। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, कंजूसी से धन व्यय करने वाला। ए ऑप्शन है कृपण, बी ऑप्शन है मसृण मसृण, सी ऑप्शन है मितव्ययी, या डी ऑप्शन है अल्पव्ययी। तो क्या बोलेंगे? कंजूसी से धन व्यय करने में कृपण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कृपण। ओके फ्रेंड, थर्टी टू क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहा। ऐसा व्यक्ति जिसके आने का दिन और समय पहले निश्चित नहीं होता है उसको क्या बोलते हैं? ए ऑप्शन अभ्यागत, बी ऑप्शन है गणमान्य, सी ऑप्शन है अतिथि और डी ऑप्शन है असामयिक। तो जिसका आने का दिन निश्चित ना उसको हम लोग अतिथि बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अतिथि। आप लोगों ने अतिथि कब जाओगे मूवी देखा ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग थर्टी से थर्टी थ्री से थर्टी फोर करने वाले हैं। इसमें पूछ रहा है एक शब्द भला चाहने वाले को आप लोग क्या कहने वाले हैं? ए ऑप्शन है निस्वार्थ, बी ऑप्शन है पुण्यात्मा, सी ऑप्शन है हितैषी या डी ऑप्शन है सहायक। तो भला चाहने वाले के लिए एक शब्द होता है हितैषी, जो सबका क्या है, भला चाहता हूँ।
थर्टी फाइव क्वेश्चन आ चुका है, गोद लिया हुआ पुत्र को आप लोग क्या बोलेंगे? दत्तचित, बी ऑप्शन है दत्तक, या सी ऑप्शन है त्याज, या डी ऑप्शन है दंपति। तो गोद लिया हुआ पुत्र के लिए होता है दत्तक पुत्र। ठीक है फ्रेंड, बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अब हम लोग आ चुके हैं थर्टी सिक्स क्वेश्चन, जो मापा ना जा सके इसे हम लोग क्या बोलेंगे? अपरिमेय, बी ऑप्शन है अमापित, सी ऑप्शन है अनुपेय, या डी ऑप्शन है अपर। तो जो मापा ना जा सके उसको हम लोग अपरिमेय बोलते हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अब हम लोग थर्टी सिक्स क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जो किए गए उपकारों को मानता है उसको ए ऑप्शन है उपकारी, बी ऑप्शन है कृतज्ञ, सी ऑप्शन है कृपा पात्र, डी ऑप्शन है सुपात्र। तो जो किए गए उपकारों को मानता है उसको हम लोग कृतज्ञ बोलते हैं। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। जो उपकारों को मानता है उसको कृतज्ञ बोलते हैं, जो उपकारों को नहीं मानता उसको कृतधन बोलते हैं। थर्टी एट क्वेश्चन, ईश्वर का कोई आकार नहीं होता है। ए ऑप्शन है सरोकार, बी ऑप्शन है निराकार, सी ऑप्शन है साकार, या डी इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? निराकार। जो जिससे ईश्वर का कोई आकार नहीं होता उसको हम लोग क्या बोलते हैं? निराकार। थर्टी नाइन क्वेश्चन है, जो हर समय अपना मतलब साधता है उसे क्या कहा जाता है? ए ऑप्शन है परमार्थी, बी ऑप्शन है स्वार्थी, सी ऑप्शन है स्वार्थी और डी ऑप्शन है मतलबी। तो जो हर समय अपना मतलब साधता है उसको हम लोग स्वार्थी बोलते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अब हम लोग फोर्टी क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। शक्तिशाली, दयालु, शांत, धीर और योद्धा नायक के लिए एक शब्द क्या होता है? ऑप्शन है धीर ललित, बी ऑप्शन है धीरोदत्त, सी ऑप्शन है धीरोदात, या डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो शक्तिशाली, दयालु और शांत, धीर और योद्धा नायक के लिए एक शब्द है धीरोदत्त। क्या बोलते हैं? सी ऑप्शन धीरोदत्त। फोर्टी वन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा कि जो प्रमाण से सिद्ध न हो सके उसके लिए एक शब्द क्या है? ए ऑप्शन है अप्रमाणित, बी ऑप्शन है अप्रमेय, सी ऑप्शन है अपरिमिति, डी ऑप्शन है अप्रमाणित। तो इसका सही ऑप्शन होता है अप्रमेय। जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसको अप्रमेय बोलते हैं। फोर्टी टू क्वेश्चन, वन में लगने वाली आग को हम लोग क्या बोलते हैं? ये क्वेश्चन अभी मैंने कराया था, ये सॉरी वन में वो जंगल में वो, तो इसको हम लोग क्या दावाग्नि, दावाग्नि बोलते हैं। वन में लगने वाली आग को क्या बोलते हैं? दावाग्नि। और जंगल में लगने वाली आग को हम लोग अभी क्वेश्चन किया, आप लोग बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में अगर आपको याद है। फोर्टी थ्री क्वेश्चन, वह नायिका जो अपने पति के प्रदेश में होने के कारण दुखी उसको क्या बोलेंगे? ए ऑप्शन है प्रोषित पति का, बी ऑप्शन है वियोगिनी, सी ऑप्शन है विरह विदगा, या डी ऑप्शन है खंडिता। तो सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन विरह विद्यता। जो भी विरह विद्यता बता रहे बिल्कुल सही है। फोर्टी फोर क्वेश्चन, मोक्ष की कामना करने वाले वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? मोक्षकामी, बी ऑप्शन है मैतिक्त, या सी मुमुक्षु, या डी ऑप्शन है मुमुक्षी। तो सही जवाब हो जाएगा मुमुक्षु। क्या होता है? मुमुक्षु। जो भी मुमुक्षु बता रहे बिल्कुल सही। इंद्रियों को जीत लिया और जिसने, उसके लिए एक शब्द क्या होता है? रिपीटेड क्वेश्चन है, तो जो लोग भी इंद्रजीत बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। इंद्रियों को जीतने वाले को हम लोग क्या बोलते हैं? इंद्रजीत बोलते हैं, सॉरी जितेंद्री बोलते हैं। ऑप्शन जो है जितेंद्री दिया है यहाँ पे, तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यानी इंद्रियों को जीतने वाले को हम लोग जितेंद्री बोलते हैं।
फोर्टी सिक्स क्वेश्चन, वीर पुत्र को जन्म देने वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? वीरांगना, बी ऑप्शन है पुत्रवती, सी ऑप्शन है वीर प्रसु, सी ऑप्शन है वीर बहुरी। तो वीर पुत्र को जन्म देने वाले को हम लोग वीर प्रसु बोलते हैं, वीर प्रसु। ठीक है दोस्तों, फोर्टी सेवन क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जिसका शत्रु पैदा ना हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग आजाद शत्रु बोलते हैं। तो जो लोग भी डी ऑप्शन बता रहे हैं, जिसका शत्रु पैदा ना हो उसको हम लोग आजाद शत्रु कहते हैं। फोर्टी एट क्वेश्चन, जिसका उपचार ना हो सके उसको क्या कहेंगे? ए ऑप्शन है दप साध्य, बी ऑप्शन है असाध्य, या सी ऑप्शन है श्रम साध्य, या डी ऑप्शन है साधन है। तो जिसका उपचार ना हो सके उसको हम लोग असाध्य बोलते हैं। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। फोर्टी नाइन क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन करना है। पूरब और उत्तर के बीच की दिशा को क्या कहेंगे? ए ऑप्शन है आग्नेय, बी ऑप्शन है ईशान, सी ऑप्शन है वाय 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 व्यय, या डी ऑप्शन है नेतृत्व। नेतृत्व। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ईशान। पूरब और उत्तर के बीच की दिशा को ईशान बोला जाता है। फिफ्टी क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है, या बाकी क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं क्योंकि अपलोड होने में टाइम लगता है। दिए गए वाक्य के लिए प्रयुक्त होने वाले सही विकल्प को वह कवि जो तत्काल कविता करने में कुशल हो उसको हम लोग क्या कहते हैं? आशु कवि। तो जो उन्होंने डी ऑप्शन बताया बिल्कुल सही जवाब है, उसे आशु कहते हैं जो तत्काल कविता कहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।